पहले से ही कई बड़े अवर्ड अपने नाम करने वाले टॉक्टर संदीप मार्वा की नाम इक और सम्मान का इजाफा हुआ है नौईडा इस्थित मार्वा स्टूडियो में फेलिसितेशन अव् डौक्टर संदीप मारवा वाई वर्ड बूक ओफ रिकौर्ड कारिक्रम आयू जित किया गया जिसमें पाच फीबार संदीप मारवा ने वर्ड भू ओफ रिकौर्ड की शुरुआत की गई कारिक्रम में डॉक्टर संदीप मारवा, डॉक्टर दिवाकर सुकुल शामिल रहे वहीं कारिक्रम में उपस्थित अधिती गण को पुस्तक भेट कर उनका भवी स्वागत किया गया कारिक्रम में डॉक्टर संदीप मारवा पर आधादित डॉक्यूमेंटरी फिल्म की स्क्रीनिंग भी की गई बतादे की रास्ट्री और अंतरास्ट्री देशों में कला, संस्कृति और मनुरंजिन जकत में किये गए अनंते कारियों के रिए डॉक्टर दिवाकर सुकृल द्वारा संदीप मारवा को वर्ड बुक औफ रिकॉर्ड देकर सम्मानित किया गया डॉक्टर संदीप मारवा विश्वस्तर पर सबसे बड़ी संख्या में लगो फिल्मों के निर्माता है और बड़ी संख्या में टेलेविजन कारेक्रमों, फीचर फिल्मों और क्रसेक्शन फिल्मों में जुड़े रहे हैं आफ्ट और ICMEI के संस्था पर डॉक्टर संदीप मारवा ने उबस्तित सभी लोगों का शुक्रिया आदा किया और कहा मुझे बहुत खोशी हो रही है वर्ड बुक ओफ रिकॉर्ड में मेरा नाम दर्च किया गया है और मुझे वर्ड बुक ओफ रिकॉर्ड से सम्मानित किया गया शौर्ड डिजिटल फिल्म का EAAFT फेस्टिवल 14 संस्क्रण तर पहुचने वाला एक मात्र फेस्टिवल है जो सौ से अधिक देशों के तीन हजार फिल्म निर्देशकों और बारा हजार तकनीशियनों को अपनी पहली फिल्मों को प्रदर्शित करने का अफसर देता है वही डॉक्टर दिवाकर सुकुल अध्यक्ष वर्ड बुक ओफ रिकॉर्ड लंदन ने कहा कि जो छात्रों की छुटी हुई प्रतिभा को जान ले वही अच्छा गुरू है संदीप मारवा में ये काबलियत है मुझे उन्हें वर्ड बुक ओफ रिकॉर्ड लंदन से सम्मानित करके बहुत खुशी हुई है वही कारकर में डॉक्टर संदीप मारवा दोरा डॉक्टर दिवाकर सुकुल को लाइफ टाइम मेंबर्शिफ वर्ड पीस डवलप्मेंट एंड रिसर्च फाउंडेशिट मोमेंटो दे कर सम्मानित किया गया इसा काम हुआ है जो बिलकुल अलग है और आउट आफ बॉक्स है हम इस ये रिकॉर्ड हमारा पांचमी दफ़ा लंडन बॉक आफ रेकॉर्ड में और इस रिकॉर्ड में क्योंकि हम लोगोंने बारां से भी ज्यादा अंतर राष्टिये जो फेस्टिवल्स हैं वो देश औ और दुनिया को दिये हैं और इन तमाम फेस्टिवलों में कहीं न कहीं कोई न कोई ऐसी बड़ी अंतराष्टे बात हो चुकी है कि जिसकी जिसकी वज़ा से हमें रिकॉर्डिशन मिलता रहा है लेकिन इन तमाम फेस्टिवल में से एक फेस्टिवल ऐसा है एए एफटी फे प्रेस्टिवल नहीं है जो 114 अडिशन तक पहुंचे हो। पहुंचे हैं तो उसके लिए वो हमें आवार्ट भी कर सकते हैं और रिवार्ड भी दे सकते हैं अपने नाम असरिक दे रहे हैं कई आवार्ड भी आपको मिल चुका है पहले भी पिन सबका सुरे आप नहीं दिना चाहते हैं देखी सबसे मज़े की बात है कि ये मारवा स्टूडियो एक टीम है एक टीम है जिसके अंदर सभी लोग मेरे चपडासी से लेकर और मेरे यहां के सभी डिरेक्टर, मेरे सभी स्टूडेंट्स, मेरे फैकल्टी मेंबर्स, मेरे एड्मिस्टेशन के लोग और मेरे से मिलने जुलने वाले, मुझे हर बात पे हर रोज मेरे से मिलकर मुझे सिखाने वाले और मेरा अपना परिवार और और इस का श्रे बहुत सारा श्रे मेरे माता पिता को जाता है कि जिनकी अच्छे संसकारों की वज़ा से मैं यहां तक इस मकाम तक पहुँच सकाँ अजिर अजिए अब टोड़ी और टोड़ी इस एवेंट? I think this event is wonderful because first I think honoring Sandeep Marwa Ji or Dr. Sandeep Marwa Ji is an honor to World Book of Record as well. It is also an honor in the field of creativity and also in some ways that how India is becoming a hub of creativity. I see a lot of younger young people here and most of you are having a mentor like Sandeep Marwa Ji so when you see him, you can see that how you can use your creativity in a very constructive manner. And how's your experience in Marwa Studio and when you gave World Book of Records London on a Sandeep Marwa, how do you feel? See, I have attended one of your fashion show and I have seen the passion and dedication towards what Marwa Studio is doing. So I'm very proud that we have someone, you know, or we have the creativity institute like Marwa Studio. But also when you have a mentor like Sandeep Marwa Ji, that gives you more courage that you should acknowledge people like them all over the world.